स्वागत है दोस्तों आप सबका। आपको तो मालूम है कि हमारी पृथ्वी पर रोज़ नए नए भूकंप, नई नई बीमारियाँ, नए नए ऐसे ऐसे बीमारी, ऐसे ऐसे हड़कंप मच रहे हैं जो हमने कभी देखा ही नहीं और जिसके बारे में हमने कभी सोचा ही नहीं। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि क्या हो अगर हम अंतरिक्ष में अपने पृथ्वी जैसे ही अलग-अलग ग्रह को ढूंढ ले और इस बारे में अब तक कितना रिसर्च हुआ है, यानी अब तक हमें कितने ऐसे ग्रह मिले हैं जिसमें पृथ्वी जैसे वातावरण और पृथ्वी जैसे रहने की जगह हमें मिल सकती है। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ। गहरे और रहस्यमयी अंतरिक्ष में हमारे खगोलवादी को कई ग्रह ऐसे मिलते हैं, इनमें कई ऐसे भी होते हैं जिनमें पृथ्वी जैसे हालात होते हैं और वहाँ पर जीवन बसाने की संभावना भी बहुत ज़्यादा होती है। इस तरह के ग्रह पे जो हमारे खगोलवादी होते हैं वो ज़्यादा दिलचस्पी दिखाते हैं, लेकिन इनके मिलने की संभावना बहुत अधिक नहीं होती। मतलब अगर हम बहुत सारे जो हमारे खगोलवादी होते हैं जब वो ढूंढते हैं तो उनमें से बहुत कम ही ऐसे प्लैनेट्स मिलते हैं जहाँ पर सच में जीवन होता है, जहाँ पे जीवन निर्माण हो सकता है। और अब मैं आपको बताऊंगा कि एक्चुअली अभी जो रिसेंटली जो एक अध्ययन हुआ है उसमें क्या बाहर आया है, यानी क्या हमें ऐसी नई जानकारी मिली है जो आपके सामने मैं लेके आया हूँ और किसने किया है ये अध्ययन, अब आपको विस्तार से बताता हूँ। तो ये हुआ है शेफील्ड यूनिवर्सिटी में, ठीक है। शेफील्ड यूनिवर्सिटी में हुए शोध से ही हमें ये बात का पता चला है कि एक टीम ने हमारी जो आकाश गंगा है यानी गैलेक्सी जो है मिल्की, वे कई युवा तारों के समूह का अध्ययन किया गया। उस अध्ययन का उद्देश्य यह जानना था कि क्या इन समूहों पूर्व में किए गए अध्ययन किए गए उन क्षेत्रों जैसे जहां तारे बन रहे हों। इसके अलावा उस शोध में यह जानने की कोशिश की गई कि क्या उन तारों में पृथ्वी जैसे ग्रह होने की संभावना है। एस्ट्रोफिजिक्स जर्नल में प्रकाशित इस शोध से यह पता चला कि इन समूहों में हमारे सूर्य जैसे, यानी सूर्य जैसे उम्मीद से कहीं ज़्यादा तारे ऐसे ग्रहों में होने की संभावना बढ़ा देते हैं जो हमारी पृथ्वी की तरह ही हो, लेकिन अभी वो बनने की शुरुआत में हो, यानी अब अभी वो ग्रह बनने में मतलब बन रहे हैं, अभी उसकी शुरुआत हो रही है।
अब आपके मन में एक ऐसा सवाल उठेगा कि चलो ये सब तो ठीक है, लेकिन वो ग्रह हैं वो दिखते कैसे हैं, कैसे वैज्ञानिक उनको देख लेते हैं या कैसे उसके बारे में जान लेते हैं। पृथ्वी जैसे या ग्रह जो अपने निर्माण की शुरुआती अवस्था में होते हैं उन्हें मैग्मा ओशियन प्लैनेट्स कहते हैं। ये बात आप ध्यान रखिए, उन्हें मैग्मा ओशियन प्लैनेट्स कहा जाता है। इस समय ये चट्टान और अपने, ठीक है, इस समय जो वो होते हैं, इस समय वो चट्टान और अपने जैसे ग्रहों से टकराने से बन रहे होते हैं। इस प्रक्रिया में वो काफ़ी गर्म हो जाते हैं और उनकी सतह पिघलने लगती है, उनके चट्टानें पिघलने लगती हैं। इस शोध के प्रमुख शोधकर्ता और सीफेल्ड यूनिवर्सिटी के डॉक्टर रिचर्ड पार्कर ने बताया कि इन मैग्मा ओशियन प्लैनेट्स को उनकी सूर्य के पास पहचानना आसान होता है। ये सूर्य हमारे सूर्य के मुकाबले दुगने वजन के होते हैं। ये ग्रह इतनी ज़्यादा ऊष्मा उत्सर्जित करते हैं कि हम उन्हें नवीनतम इंफ्रारेड टेलीस्कोप से चमकता हुआ देख सकते हैं। आपको तो मालूम है कि हमारे इस मिल्की वे में केवल एक सूर्य नहीं है, बहुत सारे सूर्य। ये हमारा एक सोलार प्लैनेट है जहाँ पे हमारी पृथ्वी है। ऐसे पता नहीं कितने सोलार प्लैनेट हैं और अलग-अलग सोलार प्लैनेट में अलग-अलग प्लैनेट्स बन रहे हैं, जिसमें उनको मैग्मा ओशियन प्लैनेट्स कहा जाता है। पहले क्यों मुश्किल था इन ग्रहों का पता लगाना, यानी पहले कैसे नहीं जान पाते थे साइंटिस्ट की यार ये होता था। अब, अब इतना आसान कैसे हो गया है कि अब हम, अ, जो हमारे वैज्ञानिक है वो बता देते हैं कि ये प्लैनेट है, ये मैग्मा ओशन प्लैनेट है। अब उसके बारे में जानते हैं। डॉक्टर पीटर, डॉक्टर पीटर ने कहा है कि इन ग्रहों को उन तारों के पास पाया जाता है जो एक करोड़ साल पुराने हैं, लेकिन अपने समूह में ये तारे युवा होते हैं। एक समूह में गिनती के तारे ही होते हैं। पहले इनके बारे में जानकारी हासिल करना मुश्किल हुआ करता था क्योंकि ये हमारी आकाशगंगा के पीछे छिपे होते थे और हमें दिखाई लगते थे। गाइया यानी जी ए आई ए टेलीस्कोप के अवलोकनों से हमें यह जानने में मदद मिली है कि ऐसे समूह में बहुत सारे तारे हैं, इसी वजह से ये अध्ययन हम कर सकते हैं। और भी मदद मिलेगी इन अध्ययनों से। क्या और भी हमें मदद मिलेगी?
इस अध्ययन के नतीजे से हमें यह जानने में मदद मिलेगी कि तारे बनने की प्रक्रिया क्या सार्वभौमिक यानी यूनिवर्सल है। इसके साथ ही इसके नतीजे या अध्ययन करने में भी मददगार साबित होंगे कि कैसे पृथ्वी जैसे ग्रह का निर्माण होता है, यहाँ जीवन के अनुकूल परिस्थितियाँ विकसित कैसे होती हैं। अब टीम को यह भी उम्मीद है कि कंप्यूटर रिजोल्यूशन, कंप्यूटर सिमुलेशन की मदद से अब वह समझने में सक्षम हो सकेंगे कि युवा तारों का समूह का निर्माण कैसे होता है। अभी तक ये तारे हमारी आकाशगंगा के पीछे छिपे रखते थे, इसलिए हमको मालूम नहीं चलता था। लेकिन अब जैसे मैंने आपको बताया कि अब हम इनको देख सकते हैं। इस शोध में शेफील्ड यूनिवर्सिटी के कुछ अंडर ग्रेजुएट छात्रों ने भी भाग लिया। इससे उन्हें अपने कोर्स के विषय से संबंधित शोधों के लिए ज़रूरी क्षमताओं के बारे में जानने का मौका मिला। अब इसके बाद शोधकर्ताओं का इरादा विभिन्न गैलेक्सियों के मैप बनाने का भी है। तो अब इससे कंक्लूज़न क्या निकलता है? इससे कंक्लूज़न ये निकलता है कि पहले हमारी टेक्नोलॉजी इतनी विकसित नहीं थी जिससे हमको जो आकाशगंगा के पीछे छुपे हुए जो प्लैनेट्स थे उनको हम देख नहीं पाते थे, जिसके वजह से पृथ्वी जैसे ही जो निर्माण होते हुए जो प्लैनेट्स थे हम उनके तक नहीं पहुंच पाते थे। लेकिन अब हम इंफ्रारेड की मदद से, ऐसे टेलीस्कोप की मदद से उनको भी देख पा रहे हैं और अब उनका भी मैप बना रहे हैं और उनका निर्माण कैसे हो रहा है इसके बारे में भी हम जानकारी ले रहे हैं, जिससे हमें ये मालूम चल रहा है कि पृथ्वी आखिरकार कैसी बनी, हमारा अस्तित्व कैसा है और हम अस्तित्व में आए कैसे और उन प्लैनेट्स पे जीवन का निर्माण कैसे हो रहा है। इतना ही नहीं, हम वहाँ के मैप्स भी बनाने स्टार्ट कर रहे हैं जहाँ पर जो प्लैनेट्स हमको आकाशगंगा में यानी हमारी जो मिल्की वे है जो मिले हैं, हम उनका भी मैप बनाना स्टार्ट कर चुके हैं। So if you like this video.